Hello everyone, I welcome you all to the very first class. किस चीज़ का फर्स्ट क्लास है भाई? CA Inter Law के फास्ट ट्रैक बैच का हमारा ये पहला क्लास है। अब देखो, अ, पहली कंफ्यूजन या पहली चीज़ जो बच्चों के मन में आती है वो ये आती है कि मैम फास्ट ट्रैक और रेगुलर में डिफरेंस क्या होता है? क्या ऐसा है कि आप कुछ सिलेक्टिव पढ़ाई कराने वाली हैं, कुछ कम पढ़ाने वाली हैं? The answer is no, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। कोर्स तो हम पूरा का पूरा ही पढ़ेंगे, we are not going to leave anything. Anything मतलब हम कुछ भी नहीं लीव करेंगे। एक छोटा सा रूल भी अगर है तो वो हमें पढ़ना ज़रूरी है। अब प्रॉब्लम ये होती है ना फास्ट ट्रैक और क्यों हमारा रेगुलर क्या होता है, कहीं ना कहीं 140 घंटे या 150 घंटे पहुंच जाता है, वो भी जब हम उसको एग्ज़ाम ओरिएंटेड रखते हैं तो, तो वो कॉम्प्रिहेंसिव एग्जाम ओरिएंटेड बैच ही होता है, बट फिर भी बहुत ज़्यादा एक्सटेंड हो जाता है। उसका सिंपल रीज़न ये है कि हर एक कंसेप्ट को समझाने में टाइम लगता है और कंसेप्ट को ऐसे ही मैं कभी भी नहीं समझाती हूँ। I take a lot of examples to explain you, I relate it to the practical world, so that सिर्फ आप एग्ज़ाम के लिए नहीं पढ़ाई कर रहे हो, एग्ज़ाम के लिए इस तरीके से पढ़ाई कर रहे हो कि एग्ज़ाम में घुमा के कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप वो आराम से अपनी नॉलेज के साथ आंसर कर पाओगे। तो क्या मैम फास्ट ट्रैक में हमारी वो अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं होगी? होगी, but of course there will be limited examples. Of course थोड़ा सा फन मस्ती जो थोड़ा सा एलिमेंट होता है हमारे रेगुलर क्लासेस में, because we have time, तो यहाँ पे थोड़ा कम होगा because हम फास्ट ट्रैक कर रहे हैं। I don't want you to waste time and you are also एकदम फोकस्ड है ना, आप इधर उधर भटक नहीं रहे हो, क्योंकि अब आपको अपना लक्ष्य दिख रहा है, दिख रहा है कि भाई आप फास्ट ट्रैक ले रहे हो तो आपको फटाफट से करना है, तभी आप ले रहे हो, है ना, तभी आप उस चीज़ में जा रहे हो। तो आपको क्या करना होगा, why we are discussing this, why we are talking this, आपको अपने एंड से क्या एफर्ट करना होगा। छोटा सा एफर्ट ये करना होगा कि जो भी हम क्लास में पढ़ेंगे उसको आपको डेली बेसिस पे रिवाइज ज़रूर करना है, ठीक है। उसमें आपको 10 मिनट से ज़्यादा नहीं लगेंगे। Whatever we are reading daily, जो भी आप वीडियो देख रहे हो, if you are watching 2 videos, then दोनों वीडियोज़ में जो पढ़ाया गया है वो आपको डेली बेसिस पे रिवाइज करना है, जस्ट फॉर 10 मिनट्स। बहुत ज़्यादा मैं यहाँ पे इलाबोरेट नहीं करूँगी चीज़ों को। Of course I have to give you some introduction, और पहला क्लास हमारा ऐसा ही होगा जिसमें कुछ बातचीत तो हो ही जाएगी, because यही एक मीडियम है जिससे I am communicating with you. So आज आपको दो कॉपीज़ प्रिपेयर करनी है। कैसी दो कॉपीज़? एक आपकी क्लास नोट्स की कॉपी होगी और एक आपकी प्रैक्टिस बुक होगी। लॉ में अक्सर बच्चे जो फेलियर विटनेस करते हैं उसका रीज़न यही होता है that they know, that they understand, but they are unable to deliver, क्योंकि उनको समझ नहीं आता है क्या लिखना है और कैसे लिखना है। उसका सबसे मेजर कारण ये होता है कि हम कभी भी याद नहीं करते हैं।
हम बोलते हैं कि हाँ हमें समझ में आया, तो आपको कब समझ में आया? जब आपने सुना। क्या आपने खुद को सुना के देखा कि मैंने कितना उसमें से रिटेन किया? अगर आप कोई एक स्टोरी भी सुनते हो, स्टोरी सुनने में बड़ी अच्छी लगी, can you narrate the same story to someone else? आप मूवी देख के आओ, क्या आप मूवी बता पा रहे हो किसी और को? अगर आप बता पा रहे हो तो आप वो लिख भी पाओगे, unless you have immense language problem. तो same goes with law also. आपने यहाँ पे मेरे से कहानी सुनी, आपको बड़ा मजा आया, आपने सुना, आपने समझा, क्या ये सेम चीज़ आप किसी को बता पा रहे हो? और यहाँ पे किसी को पकड़ के तो ढूंढ के तो लेके आना नहीं है कि हाँ इसको भी इसको भी बुलाएंगे और हम सबको बताएंगे, नहीं, अपने आप को बताना है। तो बस यही काम एक करना है कि जब आप मुझसे कहानी सुन लेते हो तो अपने आप को एक बार कहानी सुनानी है। अगर आपने ये काम डेली बेसिस पे कर लिया तो trust me law is going to be very easy. और जब आप अपने आप को कहानी सुनाते हो ना, तो जैसे हम कहानी में कैरेक्टर्स के नाम वही रखते हैं, चेंज नहीं करते हैं, हाँ ये था वो था, ऐसा हुआ वैसा हुआ, वहाँ से गया, तो वैसे ही जो डिटेल्स होते हैं आप अपनी लैंग्वेज में ही सुना रहे हो ना, तो अपनी लैंग्वेज यहाँ पे भी रखो, पर वो जो डिटेल्स होते हैं, वो जो कीवर्ड्स होते हैं, उनको नहीं चेंज करना है, उनको ऑल्टर नहीं करना है, और अपने आप को एक बार कहानी सुनानी है, वो हर दिन करना है आफ्टर द क्लास. ठीक है, क्लास के तुरंत बाद नहीं, आप शाम तक करो, मतलब 24 घंटे के अंदर अंदर ये एक बार काम कर लो। I am not asking you कि बुक खोली ऐसे ऐसे पन्ने पलट ली, हाँ मैम ने ये ये पढ़ाया था, ये काम तो बिल्कुल भी मत करना। अगर ये काम करके सोच रहे हो हम तो डेली बेसिस पे रिविजन कर रहे हैं, हमारा क्यों नहीं हो रहा, तो फिर नहीं होगा। ठीक है, रिविजन और रिकॉलिंग में बहुत डिफरेंस होता है, इसीलिए मैं बार बार इंसिस्ट कर रही हूँ कि आपको एक बार अपना कहानी सुनानी है। ठीक है, तो दो कॉपी मेंटेन करनी है। दो कॉपी कैसी होंगी? एक हमारी सेल्फ नो क्लास नोट्स की कॉपी होगी जहाँ पे जितनी भी बातें मैं लिखती हूँ या कुछ एडिशनल चार्ट बनाती हूँ, कुछ भी एग्जाम्पल लेती हूँ, तो आप क्या करोगे, आप स्क्रिबल करते रहो, आप नोट करते रहो, आप काम करते रहो। उसमें कोई फैंसी नोट्स नहीं बनाने हैं, रिविजन नोट्स मैंने दिए हुए हैं, पर आप वो लिखते रहोगे। उसका पर्पस क्या होता है? उसका पर्पस ये होता है कि एक तो क्लास में कनेक्ट बनी रहती है, नींद नहीं आएगी, सोगे नहीं, ठीक है। और दूसरा ये होता है कि लिखने की थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस भी होती रहती है, कुछ एक्स्ट्रा एग्जाम्पल्स वगैरह भी अगर हम नोट करते हैं, बाद में कभी एग्जाम के एक दिन पहले फंस गए तो वो खोल के रेफर भी करके देख सकते हैं, ठीक है। दूसरा जो आप बनाते हो प्रैक्टिस बुक, उसमें क्या करना है मैम, उसमें आपको आंसर लिखना है, ठीक है। अब मैम आप तो एक और होमवर्क दे रहे हो, हाँ तो ये छोटे छोटे से दो होमवर्क ही दे रही हूँ मैं। मैं ये बोलती ही नहीं कि जल्दी से कोर्स कंप्लीट कर लो और उसके बाद 3 बार रिविजन होना चाहिए कम से कम, नहीं, आप ये करते चलो, ट्रस्ट मी, आपने एक बार रिवाइज किया और आप बेहतरीन नंबर लेके आ सकते हो, बेहतरीन मतलब 80 प्लस लेके आ सकते हो लॉ में, सिर्फ इतना करने से, ठीक है। पर करना क्या है, करना ये है, तो दो चीज आपको करनी ही करनी है। एक, हर क्लास के बाद अपने आप को वो कहानी सुनानी है अलॉन्ग विद द कीवर्ड्स। दूसरा, हर दिन एक क्वेश्चन लिखना है। तो जो आपकी प्रैक्टिस बुक है ना, अगर आप समझ लो 40 डेज तक वीडियो देख रहे हो तो आपके उसमें 40 आंसर्स रिटर्न होने चाहिए। आप सोचो अगर आपने 40 आंसर्स लिख लिए इंडिपेंडेंटली अपने से, मैं डिक्टेट कराऊंगी वो आपको काम नहीं करेगा, वो सिर्फ स्पून फीडिंग हो रही है, उससे आप, आप लिख रहे हो, आपका पेन घिस रहा है। अपने आप को घिसाओ तब निखरोगे, है ना। तो अपने आप को घिसना पड़ेगा, इंडिपेंडेंटली थोड़ा सा लिखना पड़ेगा, ठीक है। कैसे लिखना है, क्या लिखना है, ऑफकोर्स वो सारी गाइडेंस हमें मिलती जाएगी। हम क्वेश्चंस भी थोड़े बहुत डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चंस बहुत सारे हैं आपके पास, क्वेश्चन बैंक भी है, राइट। बट then, um, हम सारे क्वेश्चंस लिख नहीं सकते हैं क्लास में। फास्ट ट्रैक है यार, वैसे ही छोटा छोटा करते जा रहे करते जा रहे हैं, और कितना कैसे मैनेज करेंगे, है ना, जब इतने सारे, तो आपको करना पड़ेगा, थोड़ा एफर्ट डालना पड़ेगा, ठीक है। So I hope now we are on the same page, we are aligned and we are good to discuss, है ना। तो अब हम अपना कोर्स क्या करने वाले हैं, कमेंस करने वाले हैं। सीए इंटर का हमारा ये जो कोर्स है, इसके ग्रुप वन में Paper 2 आता है, ब्यूटीफुल सा corporate and other laws, theoretical yet practical, practical yet theoretical, है ना। तो जैसा भी समझ लो, जो भी समझ लो, दुख दर्द बांट लो, पर एकदम कॉन्फिडेंस के साथ इसको बिगिन करना है। माइंड में ये दो होमवर्क हर दिन रखने हैं। Maybe I am not going to repeat it every day, but you have to keep it in mind कि मैम ने कुछ एक्स्ट्रा दिया तो, तो ठीक है, बट अगर एक्स्ट्रा नहीं दिया, ये दो होमवर्क तो मेरे हैं ही हैं जो मैं करने वाली हूँ, ठीक है। अब Corporate and Other Laws हमारा क्या है, 70 मार्क्स का कॉर्पोरेट लॉज है और 30 मार्क्स का अदर लॉज है। कॉर्पोरेट लॉ में दो टॉपिक आते हैं, एक कंपनीज एक्ट और एक एलएलपी। कंपनीज एक्ट में हमारे प्रिलिमिनरी से लेके audit and auditors plus companies incorporated outside India का चैप्टर आता है और एलएलपी अलग से आता है। अदर लॉज में सिर्फ हमारे छोटे छोटे से तीन टॉपिक्स आते हैं, FEMA, general clauses act and interpretation of statutes, ठीक है। फेमा इज अ लिटिल अच्छे लेवल का लॉ, ठीक है। जनरल क्लॉजेस एक्ट और इंटरप्रिटेशन इज सिंप्लीफाइड, पर उसका पढ़ने का तरीका बहुत अलग है क्योंकि एग्जाम ओरिएंटेड हमें उसको पढ़ना होता है, क्योंकि इंटरप्रिटेशन एक बहुत ह्यूज सा टॉपिक है, बट हमें क्या याद रखना है और हमें क्या पढ़ना है, यहाँ पे ना learning becomes more important, keywords become more important, क्योंकि वो लिखेंगे तो ही नंबर मिलेगा। जैसे ऑडिट के पेपर में बहुत सारी चीज़ें होती है ना, वो लिखते तो ही नंबर मिलता है, तो यहाँ पे टॉपिक कहीं ना कहीं वैसा चला जाता है, ठीक है। ये हमारे कोर्स का स्ट्रक्चर है, ठीक है। चलो ओके मैम, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों आएंगे, मतलब हमें प्रिपरेशन करनी है ऐसे कि हमें एमसीक्यूज भी आएंगे और हमें प्रिपरेशन ऐसी भी करनी है कि डिस्क्रिप्टिव तो भाई आएगा ही आएगा। तो वही हमारा 70% 30% समझ सकते हैं कि 70% डिस्क्रिप्टिव होगा और 30% हमारा पेपर ऑब्जेक्टिव होगा। दोनों को उस हिसाब से प्रिपरेशन करनी है। लॉ क्या होता है, यू ऑल नो दैट. अगर लॉ नहीं होगा तो हम अपनी एक सिविलाइज्ड सोसाइटी में नहीं रह पाएंगे, हम नहीं चल पाएंगे। हम अगर घर से बाहर निकलते हैं, हम अगर गाड़ी चलाते हैं तो हमारे पास मोटर व्हीकल एक्ट है, ठीक है। अगर हम यहाँ से चढ़ रहे हैं, हम बस पे चढ़ रहे हैं, हमारे पास इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आ रहा है। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट तो खैर कहीं कहीं गली गुले सब जगह घुसा हुआ है, तो ये लॉ तो ऐसा है जो हर सिचुएशन में हमारे ऊपर यहाँ से वहाँ से अप्लाई हो जाता है। अगर हम दुकान से सामान खरीदने गए हैं, वो सेलर है, Sale of goods act apply हो गया, ठीक है। अगर हम इंडस्ट्री खोल रहे हैं, कोई फैक्ट्री सेटअप कर रहे हैं, बहुत सारे इंडस्ट्रियल लॉज हैं जिनको हमें मानना पड़ेगा तभी हम चला सकते हैं। क्यों क्यों मानना पड़ेगा मैम, हम क्यों किसी और की बात माने? अब इंडिया में रहने वाले 140 करोड़ लोग, भाई सबके सब तो लॉ नहीं बना सकते और सब एक जैसा लॉ नहीं बनाएंगे। हम इसका क्यों माने, वो हमारा क्यों माने? और अगर कोई नियम कानून रहेगा ही नहीं तो दो लोग एक साथ नहीं रह सकते। हम बाहर रोड पे चलेंगे, वो अपनी गाड़ी चला रहे हैं, हम अपनी गाड़ी चला रहे हैं, हम किसी की नहीं सुन रहे हैं, उसका भी नुकसान हमारा भी नुकसान। तो लॉ की तो ज़रूरत है ना। लॉ क्या होता है? कुछ नियम, सेट ऑफ रूल्स है ना, जो कि हर किसी के ऊपर एप्लीकेबल होते हैं। क्यों? क्योंकि एक अथॉरिटी ने उसको एप्लीकेबल बनाया है। तो उसको अथॉरिटी किसने दी ये बनाने के लिए? हम ही ने अथॉरिटी दी है, है ना। हमने बनाया कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन में हमने दिया कि ठीक है लॉ मेकिंग पावर किसके पास है? पार्लियामेंट के पास है। पार्लियामेंट के पास है सेंट्रल लॉज बनाने की पावर, स्टेट लेजिस्लेचर के पास है स्टेट लॉज बनाने की पावर, राइट। किन मैटर्स पे पार्लियामेंट लॉ बना सकता है, वो मैटर्स जो यूनियन लिस्ट में लिखे हैं। किन मैटर्स में स्टेट लेजिस्लेचर लॉ बना सकता है, वो मैटर्स जो स्टेट लिस्ट में लिखे हैं। और दोनों किस पे बना सकते हैं? कॉन्करेंट लिस्ट, है ना। तो हमारा पार्लियामेंट क्या होता है? लोकसभा, राज्यसभा, प्रेसिडेंट। लोकसभा में कौन है? इस पूरे के पूरे इंडिया को हमने छोटे छोटे रीजन्स में बांट दिया। हमने कहा कि हमसे पूछ के आपको लॉ बनाना है, है ना, हमारी सहमति होनी चाहिए। अब आप इतने लोगों से तो पूछ नहीं सकते, तो हमने क्या किया, हमने अपना रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट किया है और ये रिप्रेजेंटेटिव जाके बैठा है लोकसभा में। अब कोई भी नियम आपको बनाना है तो आप लोकसभा के मेंबर्स के सामने उसको प्रपोज करते हो। मेजॉरिटी अगर अप्रूव कर देती है तो क्या होता है भाई, वो आगे जाता है, ठीक है। ऐसे हमारे पास दो हाउसेस होते हैं, एक हाउस ऑफ पीपल और एक हाउस ऑफ स्टेट्स। तो जो स्टेट्स वाले लोग होते हैं, मतलब हमारे स्टेट लेजिस्लेचर के, ठीक है, उनके द्वारा उनके द्वारा जो लोग वहां पे बैठे हैं, I hope you know and you realise the entire election system. भाई अगर मैं एक इंडिविजुअल हूँ, मैं दो बार इलेक्शन के लिए वोट देती हूँ, एक बार सेंट्रल लेवल वाले मतलब लोकसभा इलेक्शंस के लिए, एक बार स्टेट इलेक्शंस के लिए। तो जो हम स्टेट लेवल पे लोगों को इलेक्ट करते हैं वो स्टेट लेजिस्लेचर का हिस्सा होते हैं, है ना। और एक बार जो हम सेंट्रल लेवल पे इलेक्शन कर रहे हैं लोकसभा के, तो वो हमारे अलग लोग होते हैं। उसमें से क्या होता है, हम लोगों को इलेक्ट करके राज्यसभा में भेजते हैं, ठीक है। तो राज्यसभा क्या होता है, हाउस ऑफ स्टेट्स होता है, ठीक है। तो हाउस ऑफ स्टेट्स है और ये हाउस ऑफ पीपल है हमारे पास, लोकसभा और राज्यसभा। अब होता क्या है भाई, लोकसभा में हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स ही हैं, हमने प्रपोज मतलब कोई भी लॉ प्रपोज हुआ है जिसको हम बिल कहते हैं पहले, और बिल क्या होता है, प्रपोज हुआ, डेलीगेशन, डेलिबरेशंस हुए, डिस्कशंस हुए, कई बार कमिटीज़ बन जाती हैं, उनको रेफर कर दिया जाता है इस पे और रिसर्च करो या ये फीजिबल है नहीं है, ऐसा है वैसा है, जो भी चेंजेस रिकमेंड किए जाते हैं, सारी चीज़ें करने के बाद दोनों हाउसेस में वो अप्रूव होता है। ऐसा नहीं है कि पहले लोकसभा में जाएगा बाद में राज्यसभा में जाएगा, पहले राज्यसभा में जाके बाद में लोकसभा में भी आ सकता है। कुछ बिल्स का रिस्ट्रिक्शन होता है, हमारे पास मनी बिल्स वगैरह होते हैं तो उनके कुछ रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, वो हमें खैर डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो जब ऐसी चीज़ें हो जाती हैं उसके बाद वो जाता है प्रेसिडेंट के पास, एसेंट मिलती है, स्टेट लेवल में होता है तो वो गवर्नर के पास जाता है, ठीक है। तो खैर स्टेट लॉज की हम बात ही नहीं कर रहे हैं। तो हमारे लिए पार्लियामेंट का मतलब क्या है, लोकसभा, राज्यसभा प्लस प्रेसिडेंट, ये तीनों जब अप्रूव कर देते हैं तो सेंट्रल लेवल का एक कानून बनता है। लॉ या कानून बहुत वाइड टर्म है, लॉ के अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं। एक्ट, जो अभी हमने कहा कि एक बिल प्रपोज किया गया और सारी चीज़ें बनने के बाद how a bill becomes, this is how an act is passed. So how a bill becomes an act that you already know before. एक हम क्विक जल्दी जल्दी मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ, ठीक है। तो ये जो हमारी एक्ट हो गई वो हो गई। अब एक्ट किसने बनाई? लेजिस्लेटिव बॉडी ने बनाई। लेजिस्लेटिव बॉडी कौन है? कॉन्स्टिट्यूशन ने बताया है कि लेजिस्लेटिव बॉडी है हमारी parliament for all the central laws. तो जितनी भी सेंट्रल एक्ट्स होती हैं वो पार्लियामेंट बनाती है, वो लॉ मेकिंग बॉडी हो गई। दूसरी आती है हमारी एग्जीक्यूटिव बॉडी या एग्जीक्यूटरी बॉडी। ये कौन होते हैं? ये हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट होती है। अब लोकसभा में इतने सारे लोग गए, जो मेजॉरिटी लोग होते हैं ना, वो क्या करते हैं, अपनी रूलिंग गवर्नमेंट फॉर्म करते हैं, है ना, जिसको हम बोलते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट। भाई कौन सी गवर्नमेंट है हमारी इन पावर, तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट। सेंट्रल लेवल पे कौन सी गवर्नमेंट है जो इन पावर है। स्टेट लेवल पे अलग होती है क्योंकि स्टेट के अलग सीट्स है लेजिस्लेचर में, जितने रीजन्स थे उसमें से इलेक्ट होके जो मेजॉरिटी पार्टी आई वो रूलिंग पार्टी हो गई, वो रूलिंग स्टेट वाली हो गई, है ना। तो इस स्टेट में इसका रूल है, सेंट्रल लेवल पे अलग हो रहा है, है ना। तो हमने देखा कि कौन सी गवर्नमेंट है, वो गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल है फॉर एंश्योरिंग कि सारे लॉ एंड ऑर्डर प्रॉपरली आप एग्जीक्यूट करो, ठीक है, प्रॉपरली एग्जीक्यूट करो मतलब सब सुचारू रूप से चल रहा है या नहीं चल रहा है, वो करने का काम किसका है? गवर्नमेंट का है। अब ये गवर्नमेंट कैसे करती है? गवर्नमेंट ये काम करती है अपनी मिनिस्ट्रीज के थ्रू। मतलब डिफेंस रिलेटेड चीज़ें हैं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, हमारे जो कॉरपोरेट से रिलेटेड चीज़ें हैं तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर्स है, it is headed by a minister and all the ministers are headed by prime minister, ठीक है ना। तो वो मिनिस्ट्री के थ्रू क्या कर रहे हैं, हम काम करा रहे हैं, है ना। तो जो कॉरपोरेट एंड अदर लॉज की चीज़ आई, हमारी कॉरपोरेट लॉज की चीज़ आई बेसिकली, कॉरपोरेट्स को गवर्न करने वाली या एडमिनिस्टर करने वाली अथॉरिटी कौन है या मिनिस्ट्री कौन है? It is MCA, that is ministry of corporate affairs. ठीक है मैम, इतना तो समझ में आया हमें। एक्ट बन गई पार्लियामेंट के द्वारा। अगर हम कॉरपोरेट लॉज की बात कर रहे हैं, सबसे पहला लॉ जो हम पढ़ने वाले हैं, दो चीज़ें हमें यहाँ पे पढ़नी है ना, कंपनीज एक्ट और एलएलपी। अगर हमें कंपनी चलानी है तो हमें कंपनीज एक्ट फॉलो करनी पड़ेगी, अगर हमें एलएलपी चलानी है तो हमें एलएलपी फॉलो करनी पड़ेगी, एलएलपी एक्ट फॉलो करनी पड़ेगी। ये दोनों क्या है? फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, कंपनी भी एलएलपी भी। अगर आज मैं बिजनेस करना चाहती हूँ, I can start a proprietorship business, मैं पार्टनरशिप बिजनेस कर सकती हूँ, मैं कंपनी चला सकती हूँ, मैं एलएलपी खोल सकती हूँ, कुछ भी खोल सकती हूँ, है ना। तो मैंने अगर चूज किया कि नहीं मुझे तो कंपनी बनानी है, तो I have to follow companies act. Company का मतलब क्या होता है? एक कॉर्पोरेट, मतलब ये कॉर्पोरेट सेक्टर में ये दोनों चीजें आ जाती है। और कॉर्पोरेट सेक्टर को एडमिनिस्टर करने वाली मिनिस्ट्री कौन है? Ministry of corporate affairs. ठीक है, अब अब मेरी बात सुनो, मतलब मैम पार्लियामेंट ने नियम लॉ बनाया, पार्लियामेंट ने एक्ट पास कर दिया और लॉ बना दिया, है ना, एक्ट इज आल्सो लॉ, तो लॉ बना दिया। अब जब सेंट्रल गवर्नमेंट की ये जो मिनिस्ट्री है एमसीए, इसने कॉर्पोरेट्स के लिए देखा, काम करना चाहा, तो इनको लगा ग्राउंड लेवल पे बड़ी सारी दिक्कतें आ रही है, बड़ी सारी दिक्कतें आ रही है। तो इन्होंने कहा यार एक्ट में आपने ये लिखा है, ये प्रॉब्लम कर रहा है, ये लिखा है, ये प्रॉब्लम कर रहा है, ये लिखा है, ये प्रॉब्लम कर रहा है, इसको चेंज करो, इसको चेंज करो, इसको चेंज करो। भाई एक्ट में अमेंडमेंट लाने का मतलब, एक्ट को बदलने का मतलब अमेंडमेंट एक्ट पास करना, फिर एक्ट पास करने का वही सारा प्रोसीजर, तो बड़ी दिक्कत हो जाती है। तो क्या हुआ, जब कंपनीज एक्ट 1956 हुआ करती थी तो उसमें क्या थे, बहुत सारे सेक्शंस थे। हमारी जब नई कंपनीज एक्ट 2013 आई तो उसमें लिमिटेड सेक्शंस कर दिए, सेक्शंस को कम कर दिया और बहुत सारे रूल्स ऐड ऑन किए। Rules are made by ministry of corporate affairs. तो अब इन्होंने क्या किया, चीज़ों को सिंप्लीफाई कर दिया। जैसे आप स्मॉल कंपनी की एक वर्ल्ड फेमस डेफिनेशन देखते हो ना, हाँ, तो इन लोगों ने हर चीज़ में सिंप्लीफाई कर दिया। Company may be incorporated by filing such form as may be prescribed. अब जहाँ पे भी एज प्रिस्क्राइब्ड लिखा है, we have to check what is the rule made by MCA. और एमसीए क्या करती है, आज ये फॉर्म बना दिया, कल इतनी फीस कर दी, आज फीस कम कर दी, कल फीस ज़्यादा कर दी। जैसी जैसी चीज़ें उनको लगती हैं वो क्या करते हैं, उसको चेंज करते रहते हैं। तो rules are easier to amend. So यहाँ पे रूल्स बहुत ज़्यादा है। क्या मैम रूल भी लॉ होता है? हाँ। तो act plus rules plus a lot of regulations which may be formed by RBI, है ना, which may be made by SEBI. तो बहुत सारे जो रेगुलेटर्स होते हैं हमारे, जो किसी सेक्टर को रेगुलेट करते हैं, जैसे सेबी है स्टॉक मार्केट को रेगुलेट करता है, आरबीआई हमारे बैंकिंग सेक्टर को रेगुलेट करता है। तो ये रेगुलेटर्स जब नियम बनाते हैं तो उसको रेगुलेशन कहा जाता है। तो इन्होंने रेगुलेशन जो बनाई हो, जो रूल्स बने मिनिस्ट्रीज या गवर्नमेंट द्वारा, ठीक है, और जो हमारी एक्ट हुई, जब जो हाउसेज होते हैं वो सेशन में नहीं होते और इमरजेंसी में कोई लॉ पास करना होता है तो वो डायरेक्ट प्रेसिडेंट करते हैं, उसको हम बोलते हैं ऑर्डिनेंस। तो ऑर्डिनेंस भी लॉ हुआ, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो होती हैं ये सबको हम लॉ बोलते हैं, ठीक है। So there is a difference between law and act. Of course law is a much wider term और लॉ इंक्लूड्स एक्ट, ठीक है। अगर हम लॉ फॉलो नहीं करेंगे तो हमारे ऊपर पेनाल्टी लगती है, हमें जेल भी हो सकती है, हमें कुछ डैमेजेस पे करने हो सकते हैं, ठीक है। नाउ कॉर्पोरेट लॉ में जो सबसे पहली चीज़ हम पढ़ने जा रहे हैं वो पढ़ने जा रहे हैं companies act. Companies act pass करने की पावर पार्लियामेंट को मिली, entry 97, that is the residual entry of union list, तो पार्लियामेंट के पास पावर आई। ऐसा नहीं है कि कंपनी चलाने के लिए इससे पहले कोई लॉ नहीं था, प्रीवियस कंपनी लॉ बहुत सारे थे। 1956 तो बहुत पॉपुलर है, कंपनीज एक्ट 1956, इसके पहले कंपनीज एक्ट 1913, तो हमारे पास बहुत सारे प्रीवियस कंपनी लॉ थे। प्रीवियस हो गए तो अब क्या करेंगे उनको जान के, है ना। तो दिस कंपनीज एक्ट 2013 इंट्रोड्यूस हुआ, रिजेक्ट हुआ, बहुत सारे चेंजेस आए, फाइनली लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट में इस तरीके से अप्रूवल मिला और ये बिल बन गई companies act 2013। Now it is going to regulate company, मतलब कंपनी बनानी कैसे है ये भी कंपनीज एक्ट 2013 बनाए बताएगा, और कंपनी चलानी कैसे है ये भी कंपनीज एक्ट 2013 ही हमको बताएगा। एक कंपनी चीज क्या होती है भाई ये हम लोगों को पता है, और ये सवाल अब एग्जाम में पूछा भी नहीं जाता है, फिर भी फिर भी थोड़ा नमक मिर्च मसाला तो पढ़ना पड़ेगा ना हमको। बट फीका है ये ये टॉपिक पूरा फीका है। अभी नमक मिर्च मसाला जितना भी कंपनीज एक्ट में है ना वो धीरे धीरे आएगा। कंपनी क्या होती है as defined in section 2 clause 20, मतलब मैम भाई कंपनीज एक्ट 2013, कोई भी आप बुक पढ़ते हो तो ऐसे बिना इंडेक्स के बुक देखी है क्या? नहीं। हम बुक को क्या करते हैं, छोटे छोटे चैप्टर्स, छोटी छोटी यूनिट्स में डिवाइड कर देते हैं। क्यों डिवाइड कर देते हैं? ताकि हमारा काम आसान हो, हम रेफरेंस देख पाएँ, अच्छा इससे रिलेटेड चीज़ें इस चैप्टर में। वैसे ही कंपनीज एक्ट या कोई भी लॉ क्या होता है, बहुत बड़ा होता है, तो इस इतनी बड़ी सी एक्ट को ना छोटे छोटे हम चैप्टर्स में डिवाइड कर देते हैं कि कंपनी बनानी है, इनकॉर्पोरेशन रिलेटेड सारे मैटर्स हैं चैप्टर नंबर 2 में, ऑडिटर के बारे में चैप्टर नंबर 10 में, हाँ ऐसे करके बना देते हैं। तो हमारे पास कितने चैप्टर्स हैं? 29 चैप्टर्स हैं। Companies act is divided into 29 chapters, it has 7 schedules and how many sections are there?
मैम सेंटेंस थोड़ा सा सही से फ्रेम करिए। Companies Act has 470 sections is incorrect. Companies Act was um, started with 470 sections और Companies Act came up with 470 sections और Companies Act originally had a structure of 470 sections, वो सही है। क्योंकि अब क्या हुआ है, बहुत सारे सेक्शंस ऐड, बहुत सारे सेक्शंस डिलीट। ठीक है, नाउ इसमें बहुत सारे रूल्स हैं, हर चैप्टर में हमारे अलग-अलग रूल्स हैं। हमें सीए इंटर के सिलेबस में क्या-क्या पढ़ना है, सेक्शन 1 से 148 तक, मतलब चैप्टर नंबर 1 से chapter number 10 audit and auditors तक। इसके अलावा एक हमारा चैप्टर 22 आता है, वो किसका चैप्टर आता है, कंपनीज इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया का, तो वो हमें पढ़ना है along with the relevant rules. ये मैंने आपको पहले ही बता दिया। चलो एप्लीकेबिलिटी हम पढ़ेंगे हमारे मेन बुक से। Fine, so I hope this is clear. Now her chapter में जब आप सबसे पहले देखोगे तो आपको दिखेगी एक सेक्शन समरी। इस सेक्शन समरी में जब आप सेक्शंस देखोगे तो आपको दिखेंगे कि कुछ हाईलाइटेड सेक्शंस है, मतलब किसी के आगे स्टार मार्क किया हुआ है। मैम ये क्या है? ये सेक्शन नंबर याद करना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अक्सर बच्चे पूछते हैं कि मैम क्योंकि अभी हम लॉ बिगिन कर रहे हैं तो आप हमको कम से कम ये तो बता दो कि क्या हमें सेक्शन नंबर याद करना पड़ेगा। The answer is a big yes. If you want to score well you must learn the section numbers also. ठीक है, तो ऑब्वियसली अब मैं ये तो नहीं बोलती कि सारे के सारे सेक्शन नंबर याद कर लो, पर जितने मैंने स्टार मार्क किए, और ऐसा नहीं है इस चैप्टर में दिख रहा है, हर चैप्टर में आपको स्टार मार्क किए हुए सेक्शन नंबर्स मिलेंगे। These are important section numbers which you must learn. ठीक है, क्योंकि यहाँ से क्या होता है, इससे रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो जब आपको इसकी डेफिनेशन लिखनी है, जब आपको इसका मीनिंग समझाना है या इससे रिलेवेंट केस स्टडी को आंसर करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा सेक्शन नंबर। ठीक है, ये सेक्शन 2 सारे के सारे क्लॉजेस हैं। Why are they clauses, if you don't know, there is a video, और उसमें कभी भी एग्जाम के बाद आराम से समझ लेना, क्योंकि अभी आपका ओरल वाइवा नहीं होने वाला है कि आपको बताया जाए, पूछा जाए सेक्शन 2 क्लॉज 6 है या सेक्शन 2 सब सेक्शन 6 है। ठीक है, पता होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पर बाद में समझ लेना। ठीक है, एक मैंने वीडियो बड़ा अच्छे से डाला हुआ है तो देख सकते हो आप। ठीक है, चलो, तो ये हमारी डेफिनेशंस हैं, ये रेलेवेंट रूल्स हैं जो हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पे। हर चैप्टर में as I told you there are different rules. जैसे कंपनी की इनकॉर्पोरेशन चैप्टर की अगर हम बात करेंगे तो उसमें कंपनीज इनकॉर्पोरेशन रूल्स 2014 है हमारे पास। ठीक है, तो यहाँ पे ये तीन रूल्स हैं। Rule numbers are not important at all for this particular chapter. ठीक है, जहाँ पे भी होंगी चीज़ें वहाँ पे मैं आपको ज़रूर बताऊँगी, जहाँ पे नहीं है तो नहीं है, खुश हो जाओ।
ठीक है, आज के क्लास में वैसे आपको ऐसा कुछ भी नहीं मिलेगा जो अरे नया है। अभी तो लग रहा होगा कि क्या मैम जल्दी करो जल्दी करो, ये तो हमें पता है, ठीक है, बट मैं ऐसे तो नहीं कर सकती ना डायरेक्टली उससे पढ़ूँ मैम, आप फिर आप लोग बोलोगे कि अरे मैम क्या आपने सर पर कुछ बताया नहीं, बीच से आपने तो शुरू कर दिया, तो भाई मैं तो दोनों तरफ से पिस रही हूँ, ठीक है। तो मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि फटाफट से आपको इंट्रो पढ़ाऊँ। कंपनी क्या होती है? कंपनी की डेफिनेशन आज तक कभी पूछी नहीं गई है और ना कि पूछी जाएगी, ठीक है, पर फिर भी इस कंपनीज एक्ट 2013 में कोई भी कंपनी रजिस्टर हुई है वो भी कंपनी है, और प्रीवियस कंपनी लॉज में कोई कंपनी रजिस्टर हुई है जैसे रिलायंस इंडस्ट्रीज, ठीक है, तो वो भी क्या होगी, कंपनी कहलाएगी। और उसके ऊपर भी even though it is not registered in Companies Act 2013, फिर भी उसके ऊपर क्या लगेगा, कंपनीज एक्ट 2013 लगेगी लगेगी। अगर जनरल मीनिंग की बात करें तो कंपनी है ना, तो the people who have the meals together, अगर हम उसकी एकदम डीप मीनिंग में जाएं तो, तो यहाँ पे क्या होता है, the people who work for their meals together, है ना, तो काम कर रहे हैं भाई हम, तो वॉलंटरी एसोसिएशन है, कुछ लोग मिले हैं और एक बिजनेस ऑब्जेक्टिव के लिए मिले हैं, कॉमन ऑब्जेक्टिव के लिए मिले हैं, वो काम कर रहे हैं। एक हमारे पास सेक्शन 464 होता है, जितनी बातें मैं सिर्फ कहूँ ना बस सुन लेना, याद क्या करना है जो है आपकी बुक में, ठीक है। तो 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 हाँ, वॉलंटरी एसोसिएशन ऑफ पीपल, और एक सेक्शन 464 होता है हमारे पास जहाँ पे ये बोला गया है कि 50 से ज़्यादा लोग अगर आप एक एसोसिएशन बना ऑफ पर्सन्स बना के काम कर रहे हो तो आप नहीं कर सकते, you must register yourself as company, ठीक है, okay. Now some basics of company if we recall, of course it is only meant for reading. Company is an artificial person. Artificial person क्यों भाई? कंपनी की हम शादी नहीं करा सकते, कंपनी का हम तलाक नहीं करा सकते, नो ब्रेकअप्स नो हर्ट्स, है ना, है ना। तो कंपनी क्या है, कंपनी व्हाट्सएप पे चैट नहीं कर सकती, इसीलिए कंपनी क्या करती है, ग्रो करती है, और हम कहीं ना कहीं पीछे रह जाते हैं क्योंकि वो आर्टिफिशियल पर्सन है, दुख दर्द कुछ है नहीं इस जीवन में। पर आर्टिफिशियल पर्सन है ही क्यों? पर्सन इसलिए है क्योंकि टैक्स की नज़र में और लॉ की नज़र में उसकी एक सेपरेट आइडेंटिटी है, उसकी एक सेपरेट आइडेंटिटी है। मतलब मैम वो खुद के नाम पे प्रॉपर्टी खरीद सकती है, there could be a car और an immovable property in the name of a company, है ना। कंपनी के ऊपर आप केस फाइल कर सकते हो, कंपनी अपने आप को डिफेंड करती है इन इट्स ओन नेम, है ना। तो कंपनी हर एक चीज़ करती है इंडिविजुअली, कुछ चीज़ें नहीं कर सकती है जो नेचुरल लोग ही कर सकते हैं। So when there is something ये नेचुरल पर्सन ही फॉर्म कर सकता है तो वहाँ पे ये नहीं आते हैं। जैसे एक ओपीसी आपने सुना होगा, वन पर्सन कंपनी के बारे में, है ना। ऐसा तो है नहीं पहली बार कंपनीज एक्ट पढ़ रहे हो यार, पढ़ा है ना, सुना है ना, OPC one person company. One person company कौन बना सकता है? सिर्फ और सिर्फ नेचुरल पर्सन। तो क्या एक कंपनी ओपीसी बना सकती है? The answer is no. तो मतलब क्या ओपीसी सब्सिडियरी हो सकती है? The answer is no. क्या ओपीसी होल्डिंग हो सकती है? The answer is no. क्यों नहीं होल्डिंग हो सकती है? क्योंकि ओपीसी में एक रिस्ट्रिक्शन पड़ा होगा। कौन सा रिस्ट्रिक्शन मैम? कि OPC can not invest in another body corporate, है ना। OPC can not be formed for charitable purpose. पढ़ा है नहीं पढ़ा है तो कोई बात नहीं, मैं हूं ना पढ़ाने के लिए। तो जो यहां जरूरत है निश्चिंत रहो, ठीक है। तो आर्टिफिशियल पर्सन है, सेपरेट लीगल एंटिटी है। The famous case of Salomon versus Salomon. ये कहाँ थोड़ा, ठीक है। लिमिटेड लायबिलिटी, लिमिटेड लायबिलिटी क्यों होती है? This is the biggest advantage of a company. भाई ये कंपनी बनाई, जैसे हम बोलते हैं ना, एक मेरे पास बड़ा प्यारा सा वीडियो था, बट फास्ट ट्रैक में हम थोड़े वीडियोस वगैरह कम ही दिखाएंगे, ठीक है। तो बनी क्या करता है, एक हमारा कैरेक्टर, एक हमारा प्यारा बच्चा बनी। तो बनी क्या करता है, एक प्रोप्राइटरशिप बिजनेस खोलता है। प्रोप्राइटरशिप बिजनेस खोलता है और उसमें एक लाख रुपए डालता है। अब एक लाख रुपए उसने डाले, थोड़े दिन बाद उसको और पैसों की ज़रूरत लगती है तो जाके बैंक से या किसी से उधार ले लेता है पाँच लाख रुपए के। अब पाँच लाख और एक लाख जो उसने लगाया था और पाँच लाख जो उधार लिए थे, सारा का सारा पैसा डूब जाता है। कुछ सामान खरीदता है, उस सामान का पैसा लेके उसका भाग जाते हैं। अब ये जिससे उधार लिया था क्या उसको पाँच लाख देने पड़ेंगे? हाँ मैम देने तो पड़ेंगे। कहाँ से दे, बिजनेस तो बंद हो गया ना, बिजनेस में कुछ पैसा ही नहीं बचा, बिजनेस में कुछ नहीं है भाई तू जा। बिजनेस में नहीं है तो क्या हुआ, तुम्हारे पास तो है, तुम्हारा बैंक बैलेंस तो लाखों का है, निकाल के दो पांच लाख। मैं क्यों दूं, बिजनेस है ना, मैं तो अलग, मेरी ये पर्सनल प्रॉपर्टी, वो बिजनेस की प्रॉपर्टी। ना ना, प्रोप्राइटरशिप में जो बिजनेस का वो तेरा, जो तेरा वो बिजनेस का, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। तो ऐसे क्या करे लोग, दिक्कत हो जाती है ना, तो कंपनी बनाओ। कंपनी में क्या होता है, कंपनी की लायबिलिटी अलग, हमारी लायबिलिटी अलग। कंपनी की लायबिलिटी तो अनलिमिटेड है, कंपनी का घर द्वार जो भी ऐसा बेच बाच के लोग पैसे खा लेंगे, पर अगर कंपनी के पैसे से पूर्ति नहीं हो पाएगी तो वो हमारे पास नहीं आएंगे, हमारे पर्सनल एसेट्स को नहीं छुएंगे, क्योंकि हमारी liability, the liability of members of the company is limited to whatever amount we have agreed. मतलब अगर हम उस कंपनी के शेयर होल्डर हैं, मतलब शेयर वाली कंपनी अगर है और हमने उसका शेयर लिया है, दस रुपए का एक शेयर है, हमने पूरे दस रुपए दे दिए, हमारी कोई लायबिलिटी नहीं है, दस रुपए का शेयर है, हमने सिर्फ छह रुपए दिए, तो चार रुपए हमारी लायबिलिटी है। So our liability is limited to the amount unpaid on shares held by us, ठीक है। ऐसे ही अगर एक गारंटी कंपनी होती है तो क्या होता है, अच्छा चलो अभी हमें पढ़ना है limited liability, types of companies, तो वहां जाके पढ़ते हैं, ठीक है। परपेचुअल सक्सेशन अनदर गजब का एडवांटेज है। कौन सा एडवांटेज है मैम परपेचुअल सक्सेशन का? परपेचुअल सक्सेशन में क्या होता है, कोई आए कोई जाए, हम तो चलते जाएंगे, है ना। कंपनी क्या हो रही है, रिलायंस बनी थी, चलती जाएगी यार, पीढ़ी दर पीढ़ी, जनरेशन चली गई, ये चले गए वो चले गए, कंपनी चलती जाएगी। पार्टनरशिप आप बनाओ, एक पार्टनर की डेथ हो गई, डिसॉल्व हो गई पार्टनरशिप, दूसरी बनेगी, भले ही बिजनेस आप कैरी ऑन करो फिर भी दूसरी बनती है, वही पार्टनरशिप नहीं चल सकती है। Common seal is something which is optional, पहले कंपलसरी हुआ करता था, कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2015 के बाद ये ऑप्शनल हो गया, होता भी है नहीं भी होता है, जैसा आप चाहो। ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, ये लिक्विडिटी प्रोवाइड करता है। अगर मैं आज एक इन्वेस्टर हूँ, एक शेयर होल्डर हूँ, मैं किसी कंपनी में पैसे लगाना चाहती हूँ, मैंने पैसे लगाए, अब मुझे लग रहा है यार मुझे पैसों की ज़रूरत है, मैं वो पैसे विड्रॉ कर लूँगी, मतलब शेयर्स को सेल कर सकती हूँ, है ना, किसी और को दे सकती हूँ, I can transfer the shares to someone else. So ये लिक्विड ऑप्शन रहता है हमारे पास, लिक्विडिटी रहती है। वही अगर आपने प्रोप्राइटरशिप में पैसे लगाए, पैसे थोड़ा निकाल लोगे। हाँ, capacity to sue and be sued, because you have separate legal entity, you can also hold a property in your own name. Citizenship act के हिसाब से सिर्फ एक नेचुरल पर्सन को सिटीजनशिप दी जाती है, इसीलिए कंपनी इंडिया का सिटीजन नहीं है, पर फिर भी इंडियन कंपनी, तो हम डोमिसाइल आइडेंटिफाई करने के लिए बोलते हैं, ठीक है। तो डोमिसाइल है, रेसिडेंशियल स्टेटस है। इसके बाद एक चीज आती है veil of incorporation. What is veil of incorporation? Whenever a company is formed, it is distinct from its members. मतलब जैसे ही कंपनी हमारी बनी, भाई कंपनी अलग, उसके मेंबर्स अलग। अब कंपनी से अगर कुछ गलती हो रही है तो वो कंपनी की गलती है, उसके लिए मेंबर्स लायबल नहीं है। तो मतलब कंपनी और मेंबर्स के बीच में क्या आ गया, एक पर्दा आ गया, उसी को हम बोलते हैं व्हील ऑफ इनकॉर्पोरेशन, ठीक है। तो मेंबर्स भाई प्रोटेक्ट हो रहे हैं कि यार कंपनी के एक्शंस के लिए कंपनी ही रिस्पॉन्सिबल होगी, हम नहीं होंगे। पर कभी-कभी कंपनी के एक्शंस जो लोग लेते हैं, ले तो कुछ लोग ही रहे हैं ना, अब वो लोग कहीं धोखाधड़ी कर देते हैं, कहीं फ्रॉड कर देते हैं, कहीं गलत काम करते हैं, कहीं, बिकॉज कंपनी तो आर्टिफिशियल पर्सन है, तो कंपनी के डिसीजंस कुछ कुछ ले रहे हैं। तो कोर्ट्स ने कहा यार कंपनी के लिए रिस्पॉन्सिबल कंपनी होगी, तो कंपनी को तो हम जेल वेल में डाल नहीं सकते, तो बड़ी गड़बड़ बात हो जाएगी। तो क्या करो, कुछ केसेस में जब गड़बड़ होती है तो उस केसेस में क्या करो, इस पर्दे को उठाओ और देखो कि कंपनी दिख रही है हमें कि कंपनी गलत कर रही है, कंपनी गलत कर रही है, कंपनी गलत कर रही है। पर्दा उठा के तो देखो कि कंपनी के पीछे वो कंपनी तो पपेट है, उसको नचा कौन रहा है।
कौन एक्चुअली वो लीगल जो मास्क या फिकेट बोलते हैं हम, वो मास्क उतारो और देखो कि कौन एक्चुअली ये काम कर रहा है और उसको पनिशमेंट हो। तो मतलब हम लिफ्ट करते हैं, लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील। तो जो एक पर्दा हमने बैठाया था उस पर्दे को लिफ्ट करते हैं और actually we look behind the real persons who are responsible for doing this and punish them और पेनलाइज देम अकॉर्डिंगली। ठीक है, तो ये क्या होता है हमारा लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील होती है। तो जगह जगह कंपनीज एक्ट में भी हमारे ऐसे प्रोविजंस दिए हुए हैं जहाँ जहाँ हम क्या करते हैं इस कॉर्पोरेट व्हील को डिसरिगार्ड करके हम एक्चुअली उन लोगों के ऊपर पेनल्टी लगाते हैं जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हों। ठीक है, ऐसे ही इन द पार्ट पास्ट कोर्ट्स ने भी बहुत बार ऐसे जुडिशियल इंटरप्रिटेशंस दिए हैं where they have lifted the corporate veil, you are not required to read them in detail. ठीक है, तो अभी तक जो चीज़ें हमने पढ़ी थी उससे एग्जाम में क्वेश्चन आने के चांसेस नेग्लिजिबल हैं। ठीक है, अब ये छोटी सी कुछ बात, हाँ ये तो खैर मैंने आपको बता ही दिया है। हाँ, ये <clears throat> बिफोर वी एक्चुअली प्रोसीड कुछ चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। Companies act is passed by parliament, इसका एग्जीक्यूशन मिनिस्ट्रीज़ के थ्रू होता है। MCA is concern. Main authorities जो आप बार बार पढ़ोगे इस एक्ट में वो कौन कौन है? Registrar of companies. Registrar of companies कौन सी है? ये अथॉरिटी है जिनके पास हम सारे के सारे रिकॉर्ड दर्ज करते हैं कंपनी से जुड़े हुए, who is actually responsible for incorporation and administration of the companies in India. ठीक है, तो अब आरओसी क्या है? हर स्टेट में प्राइमा फेसी हर स्टेट में एक आरओसी है। कुछ स्टेट्स में दो आरओसी भी हैं, वो हमारी दो स्टेट्स ऐसी आती हैं जहाँ पे दो आरओसी भी हैं, one is Maharashtra and the other is Tamil Nadu. ठीक है, अदरवाइज क्या है, हर स्टेट में यूजुअली वन आरओसी है हमारी। अब उनका काम क्या है, अगर मुझे कंपनी बनानी है तो मैं क्या करती हूँ, सारे डॉक्यूमेंट्स उनके पास दर्ज कराती हूँ। वो क्या करते हैं, उस रिकॉर्ड उस रिकॉर्ड को अपने पास मेंटेन करते हैं, मुझे सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन इशू करते हैं। बाद में वो इंश्योर करते हैं कि मैं सारे के सारे फाइलिंग वगैरह टाइम से कर रही हूँ कि नहीं कर रही हूँ, इन्फॉर्मेशन मांगते हैं, देते हैं हम, बहुत सारी चीज़ें, मतलब एडमिनिस्टर करना और रजिस्टर करने का काम उनका है। तो मैम क्या हमें जाके करना होता है? नहीं, ऑनलाइन है, हर एक चीज़ ऑनलाइन हो रही है। M C A dot G O V dot in website है, इसी को हम एम सी ए पोर्टल भी कहते हैं। यहीं पे क्या हो रहा है, सारे काम हो रहे हैं। तो हम ऑनलाइन फाइलिंग करते हैं, वो फाइलिंग क्या होती है, ट्रांसफ़र हो जाती है टू रिस्पेक्टिव आर ओ सी। वहाँ पे जो भी उनको बैक एंड वर्किंग करनी होती है, जो भी स्टडी करनी होती है, जो और डॉक्यूमेंट्स मांगना होता है, वो वहीं से ऑनलाइन वो भी रिक्वेस्ट डालते हैं, हमारे पास आती है चीज़ें, प्रोसेस होती है। ठीक है, ओके। इनके ऊपर होता है रीजनल डायरेक्टर, जो कुछ आरओसीज का रीजनल हेड होता है। ठीक है, ये सुपरवाइज करते हैं कि आरओसी ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अब कॉर्पोरेट मैटर्स में जब भी कोई चीजें फंसती हैं, मतलब डिस्प्यूट्स तो होते ही होते हैं, तो हमें डिस्प्यूट्स में हम कोर्ट के पास जाते थे, अब कोर्ट के पास ना जाके हम कॉरपोरेट केसेस के लिए एनसीएलटी के पास जाते हैं। तो एनसीएलटी क्या है? एक कासी जुडिशियल बॉडी है, because it makes also law certain things and judicial body है। तो जितने भी डिस्प्यूट्स होते हैं अब कहाँ जाते हैं हम? एनसीएलटी के पास। तो एनसीएलटी कब से बना है? कंपनीज एक्ट 2013 के तहत ही पावर मिली और वहाँ से एनसीएलटी हमारा बना है, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल। अगर इनसे हम डिससेटिस्फाइड होते हैं, जैसे हम गए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास जाते हैं, dissatisfied go to high court, high court dissatisfied go to supreme court, likewise यहाँ पे अगर हम इनसे डिससेटिस्फाइड होते हैं we go to NCLAT appellate tribunal, वो भी कॉन्स्टिट्यूट हुआ है, ठीक है। बाकी और अथॉरिटीज़ भी हैं, इसके बारे में आपको फ़िलहाल जानने की ज़रूरत नहीं है। सीरियस फ्रॉड इन्वेस्टिगेशन ऑफिस होता है, ये आपके कोर्स में है तो ये हम बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। चलो, basics of companies act is something that I have already explained you well. Companies act में क्या होता है, कितने चैप्टर्स होते हैं, कितने रूल्स होते हैं, right, everything is known to you. Companies Act is an act, uh, to consolidate and amend the law relating to companies. This is also something that you know. Effective date भी मैंने आपको बता दी, इतनी चीज़ें ज़रूरत नहीं है याद करने की। अभी तक मैंने कुछ भी आपको याद नहीं कराया है, देखो कुछ भी याद नहीं कराया है। एक चीज़ मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, क्या लिख रही हूँ? अब आप देखोगे कि आपका जो मटेरियल है उसमें कुछ चीज़ें हाईलाइटेड है और कहीं-कहीं अंडरलाइनिंग की हुई है। मैम ये क्या है? इस तरीके से जो चीज़ें लिखी हुई होंगी ना वो आपके कीवर्ड्स हैं, because it is difficult for the students to identify sometimes के कीवर्ड्स क्या होते हैं। तो आपको पूरी कोशिश करनी है खुद अपने कीवर्ड्स आइडेंटिफाई करने के लिए, but for your reference I have also identified the keywords, ठीक है, कि जब भी आप इस तरीके का कोई आंसर लिखोगे इससे रेलेवेंट तो कम से कम ये तो यूज़ करना ही करना है, है ना। बाकी रिमेंबर माय होमवर्क, ठीक है। चलो मैम, ये कंपनीज एक्ट किस पे लगती है? भाई आप कन्याकुमारी में बैठ के कोई कंपनी बनाएं या फिर, या फिर आप यहाँ दिल्ली में बैठ के कोई कंपनी बनाएं, हर किसी के ऊपर क्या लग रहा है? कंपनीज एक्ट बन-, लग रहा है। तो मतलब कंपनी आप कहीं पे भी बैठ के बना रहे हो, आपके ऊपर कंपनीज एक्ट लग रहा है। It extends to whole of India, ठीक है। अगर मैंने कंपनी कंपनीज एक्ट में बनाई ही नहीं है, भाई आपने अगर प्रीवियस कंपनी लॉ में भी बनाई तो भी आपके ऊपर कंपनीज एक्ट लग रहा है। अगर आपने इसी एक्ट के अंदर बनाई है तो, तो लगेगा ही लगेगा, ठीक है मैम।
मैम क्या बैंकिंग कंपनी पे भी लगता है? हाँ। इंश्योरेंस कंपनी हाँ। इलेक्ट्रिसिटी कंपनी हाँ। ये तीन हमारी सेक्टोरल कंपनीज में आ जाती हैं एक तरीके से। बैंकिंग सेक्टर में कोई कंपनी बनी ना, होता क्या है, आप एक कंपनी बनाते हो जैसे एक्सिस बैंक लिमिटेड, ऐसा हमको दिखता है, बैंक है उनके नाम पे, क्यों? क्योंकि उनको बैंक अपने नाम पे लगाना ज़रूरी है बैंकिंग कंपनीज को, ठीक है। अब उन्होंने किया क्या, एक कंपनी है जिसने ऑब्टेन किया आरबीआई से लाइसेंस कि वो बैंक वाले काम करने वाले हैं, उनको लाइसेंस मिल जाता है तब वो ये काम कर सकते हैं, तो आप लाइसेंस भी अटैच करते हो, ठीक है। अब आपको लाइसेंस मिला है तो मतलब आप कंपनी भी हो, और क्योंकि आप बैंकिंग वाली कंपनी हो, बैंकिंग सेक्टर में फॉल कर रहे हो, आपके ऊपर बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट लग रही है, आपके ऊपर आरबीआई के बहुत सारे प्रोविजंस लग रहे हैं, है ना। तो मतलब मैम अब हम कंपनी भी हैं और बैंक भी हैं, है ना, तो हम बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट की बात मानेंगे कि कंपनीज एक्ट की? आप दोनों की बात मानो। मैम बड़ा मुश्किल है, बड़ा मुश्किल है, आपको तो पता होगा भाई। अगर एक पति से पूछा जाए, एक हस्बैंड से पूछा जाए कि तुम किसकी सुनोगे, बीवी की या माँ की, तो क्या बोलेंगे? बड़ा मुश्किल है, है ना। और दोनों की कैसे सुने, दोनों तो एक जैसी बातें कभी कहते ही नहीं ना, कभी तो कहते होंगे ना, कभी तो कहते होंगे ना। तो जब तक वो एक जैसी बातें कहते रहे दोनों की सुनते रहो। जिस दिन कलेश हुआ उस दिन हम क्या सुनेंगे? भाई माँ की सुनेंगे, माँ बड़ी होती है ना। तो बड़ा कौन है? Banking regulation act, specific act जो हमारी है, banking regulation act, insurance act, electricity act. इसीलिए लिखा क्या है कि कंपनीज एक्ट इस पे भी लगता है, इस पे भी लगता है, इस पे भी लगता है, except where the provisions are except where the provisions are inconsistent. मतलब लगता रहेगा, तब नहीं लगेगा जब प्रोविजंस में इनकंसिस्टेंसी आ जाएगी, ठीक है। इसके अलावा कोई भी और company which is governed by any special act and other body corporate जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई करते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट ने एफसीआई और एनएचएआई को नोटिफाई किया है, ठीक है। FCI that is Food Corporation of India and National Highway Authority of India, right. Now coming to the next part, that is classification of companies. Although हमारा क्लास थोड़ा सा बड़ा होगा, बट आज का पहला क्लास है, सिर्फ ब्रीफ इंट्रोडक्शन था and I don't want to waste much of your time, so I am not talking इतना सारा इधर उधर। Of course you can connect to me और um, फिर हम बातचीत भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आगे का टॉपिक हम शुरू करेंगे हमारे अगले क्लास में। Thank you and don't forget the homework.